Hello everyone, kids tiffin box series में आज का है Day 7 और सातवें दिन में हमारे यहाँ पे आज बन रहा है besan paneer sandwich. ये लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग, ऐसा अगर टिफ़िन आ तो कौन फिनिश नहीं करेगा गाइस। तो आज के दिन हम लोग बनाने वाले हैं ये sandwich जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। आप उसका माउंटिंग देख सकते हैं कितने परफेक्ट तरीके से आया और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। सामने जाने से पहले आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसको बनाने के लिए क्या-क्या लगता है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे मुझे लगेगा besan, दही, देन उसी के साथ थोड़े से टोमेटोज़ मैंने चॉप करके ले लिए हैं, onion यहाँ पे मैंने ले लिया है, paneer जो लिया है ऐसा स्क्वायर शेप में हमें चाहिए, देन Bread स्लाइस लगेंगे, देन capsicum यहाँ पे मैंने लिया है, आप Veggies अपने हिसाब से चॉइस कर सकते हैं, red chili powder, थोड़ी सी हल्दी, oregano, black pepper powder और नमक। बस अब जाते हैं रेसिपी की तरफ। एक बाउल में सबसे पहले घोल बना लेना है। उसमें मैंने डाल दिया है besan, curd, जो भी हमारे spices है जिसमें red chili powder, थोड़ी सी हल्दी, नमक स्वादानुसार हम लोग ऐड करेंगे, black pepper powder कम ज़्यादा और red chili powder आप अपने बच्चों के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। देन सारी Veggies एक एक करके हम लोग यहाँ पे डाल रहे हैं। capsicum डाल दिया मैंने, tomato, देन onion. आप अगेन और Veggies ऐड कर सकते हो, कॉर्न ऐड कर सकते हो, कैरोट ऐड कर सकते हो, कम्प्लीटली आपकी चॉइस है। थोड़ा सा पानी ऐड करके बैटर बनाएंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, आ, जैसे पकौड़ा का बैटर होता है बस उसी तरीके से हमें बनाना है। सी अभी पैन ले लेते हैं, उसके ऊपर मैं Butter या फिर घी लगा लेती हूँ। जैसे ही ये गर्म हो जाएगा Bread स्लाइस ले लीजिएगा आप और इसको इस तरीके से डीप करिएगा दोनों साइड से। और अभी हमें इसको पैन पे रखना है, दोनों साइड से इसको अच्छे से cook करना है। जो स्लाइस ली है Bread की उसकी जगह पे आप रोटी का टुकड़ा भी ले सकते हैं। एक रोटी ले लीजिएगा पकी हुई, उसको, आ, उसके चार हिस्से कर दीजिएगा, 1/4 हिस्सा आ जाएगा। उसको भी आप ये सेम प्रोसीजर जैसे मैं Bread को लगा रही हूँ आप रोटी को लगा दीजिए, अगर आपको Bread नहीं देनी है टिफ़िन में तो, या फिर आप होममेड Bread का यूज़ कर लीजिए, वो भी चलेगा। उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया, वो भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोडेड है, तो आप वो भी देख सकते हैं। सो कम्प्लीटली आपकी चॉइस है, आपको उसको रोटी के साथ करना है, Bread के साथ करना है, होममेड Bread लेनी है या फिर मार्केट वाली। तो ये देखिए मैंने इसको ले लिया है पलट कर, तो आप देख सकते हैं बढ़िया से दोनों तरफ से ये cook हो चुकी है। मैं इसको प्लेट के ऊपर ले लेती हूँ, या परफेक्ट। तो चलिए अब आता है नेक्स्ट पोर्शन। तो अभी हमें क्या करना है, paneer को भी थोड़ा सा cook करना है। देखिए उसका तरीका कैसे, मैंने हल्का Butter या फिर घी लगा दिया है, paneer का स्लाइस रख देना और ऐसे ही slices चाहिए। उसके ऊपर हमें डालना है थोड़ा सा oregano, थोड़ा सा red chili powder, नमक और black pepper powder. तो दोनों तरफ से आपको ये मसाला लगा के उसको दोनों तरफ से हल्का हल्का cook करना है। देखिए इस तरीके से हल्का सा ब्राउनिश हो जाए तो उसका कच्चापन जो है वो निकल जाएगा। अब हम लोग कर देते हैं हमारे sandwich की माउंटिंग। तो एक स्लाइस ले लीजिएगा और ये ग्रीन चटनी मैंने लाइव में सिखाई थी, वही मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, धनी धनिया और पुदीने की ग्रीन चटनी। उसके ऊपर रख दिया है मैंने हमारा paneer का टुकड़ा। दूसरे Bread के स्लाइस पे भी लगा देना है ग्रीन चटनी और उसको फ्लिप कर देना है। और सर्व करते टाइम पे ये पूरा ऐसे के ऐसे टिफ़िन में नहीं जाएगा। अगर बच्चे बड़े हैं तो ज़रूर दे दीजिए। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। Just look at the texture, देखिए कितना बढ़िया आया है और आप देखिए लुक कितना अच्छा लगा है। And it's so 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 yummy guys. इसके और हिस्से करके मैं टिफ़िन में भर देती हूँ ताकि टिफ़िन में भी फिक्स हो जाए और बच्चों को खाने में भी तकलीफ़ ना हो। अब इसके साथ आप जो भी चाहे फ्रूट्स दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कैरेट दे दिए हैं जो कि मेरे वेजेस में नहीं था इसलिए। एंड सी हमारा आज का ये Day 7 का टिफ़िन पैक है। It's super yummy. बाकी की सारी रेसिपी हम आपको हमारे ही चैनल पे मिलेगी, मगर लाइव सेक्शन वाले इस पे मिल जाएगी। तो मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये सीरीज़ कैसे लग रही है, आपको ये रेसिपी कैसे लगी, मुझे कमेंट करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bakemyday. See you soon, bye bye.